हेलो फ्रेंड्स, आज का मेरा टॉपिक है what is immunity and how to improve it. जब भी कोई पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर बोलता है कि आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो गई है। अब बेचारा पेशेंट सोचने लगता है कि ये इम्यूनिटी कौन सी बला है जिसके वजह से बीमारी हो गई। इन्हीं सभी सवालों को ध्यान में रखकर मैं ये लेक्चर प्रस्तुत कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसे ज़रूर लाइक करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि इम्यूनिटी होता क्या है। शरीर के अंदर उपस्थित रोग प्रतिरोधक क्षमता को ही इम्यूनिटी कहते हैं। इसको इस प्रकार से समझिए, जिस प्रकार से हमारी आर्मी बाहर से आने वाले आतंकियों से देश की रक्षा करती है, ठीक उसी प्रकार हमारे शरीर के अंदर उपस्थित एंटीबॉडी बाहर से आने वाले और बीमारी उत्पन्न करने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म से रक्षा करती है। अब सवाल ये उठता है कि जब ये सारा सिस्टम है, फिर भी इंसान बीमार क्यों हो जाता है? इसका उत्तर ये हुआ कि जब कभी भी आर्मी अपनी ड्यूटी में थोड़ी चूक कर बैठती है या बॉर्डर पर किसी कारणवश आर्मी की संख्या कम हो जाती है तो उसका फ़ायदा उठाकर आतंकी हमारे देश के अंदर घुसकर विस्फोट कर देता है। ठीक इसी प्रकार जब कभी भी हमारा इम्यून सिस्टम थोड़ा लापरवाह हो जाता है या एंटीबॉडी की संख्या कम हो जाती है, उस समय रोग उत्पन्न करने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी के अंदर इंटर करके रोग उत्पन्न कर देता है। अब सवाल ये उठता है कि शरीर में इम्यूनिटी आता कहाँ से है? अकॉर्डिंग टू रिसर्चर्स, शरीर में मुख्यतः दो प्रकार से इम्यूनिटी आता है। पहला एक्टिव और दूसरा पैसिव। इसको समझने के लिए पहले ये समझिए कि प्रॉपर्टी यानी कि संपत्ति दो प्रकार का होता है। पहला चल संपत्ति और दूसरा अचल संपत्ति। जन्म के बाद इंसान जो रुपया पैसा अपनी मेहनत से अर्न करता है उसे चल संपत्ति कहते हैं, और जो ज़मीन या घर उसके पूर्वजों से प्राप्त हुआ होता है उसे अचल संपत्ति कहते हैं। ठीक इसी प्रकार जन्म के बाद बाहरी वातावरण से जो इम्यूनिटी हासिल होता है उसे एक्टिव इम्यूनिटी, और जो इम्यूनिटी बाय बर्थ मदर से हासिल हुआ रहता है उसे पैसिव इम्यूनिटी कहते हैं।
अब सवाल ये उठता है कि किसी की इम्यूनिटी स्ट्रांग तो किसी की वीक क्यों होता है? इसका उत्तर यह है कि अगर किसी की इम्यूनिटी स्ट्रांग है तो इसका मतलब साफ़ है कि वो नेचर के साथ चल रहा है और जिसकी इम्यूनिटी कमज़ोर है वो नेचर से अलग अपना आर्टिफिशियल सिस्टम बनाकर रह रहा है। उदाहरण के लिए मैं कुछ कारण बताने जा रहा हूँ। पहला कारण है, आपने गरीब बच्चों को मिट्टी में खेलते हुए देखा होगा। मिट्टी में अनेकों प्रकार के बैक्टीरिया और वायरस पाए जाते हैं। जो बच्चा मिट्टी से खेलता है, उसका शरीर जाने अनजाने में इन microorganism से इम्यूनाइज हो जाता है और उसके शरीर में एंटीबॉडी डेवलप हो जाती है। जो बच्चा कभी भी मिट्टी में नहीं खेला, उसके शरीर में ये एंटीबॉडी डेवलप नहीं होता है, जिसके फलस्वरूप जब कभी भी एक बैक्टीरिया या वायरस उसके शरीर में इंटर करता है तो उसे डिज़ीज़ हो जाता है। दूसरा कारण, जैसे जैसे हमारी इनकम बढ़ता जा रहा है, हमारा लाइफ स्टाइल भी चेंज होते जा रहा है। पहले पूरे दिन में चार से पाँच किलोमीटर पैदल चला करते थे, लेकिन अब सौ मीटर भी गाड़ी से जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा फ़िज़िकल वर्क ज़ीरो हो गया। बहुत पहले जहाँ हम पंखे या कूलर की हवा से खराटे भर भर कर सोते थे, वहीं अब पूरा रूम एसी से चिल्ड करके सो रहे हैं। हमारे बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। जब हम चिल्ड एयर को बार बार अपने फेफड़े के अंदर भरते हैं तो हमारे लंग्स के मसल में शिथिलता आ जाती है, जिसके चलते लंग्स कमज़ोर हो जाता है। तीसरा कारण, कभी खुले कुएँ का जल पीने वाला और खुले हवा में सांस लेने वाला मनुष्य आज अपने घरों में वाटर प्यूरिफायर के साथ साथ एयर प्यूरिफायर भी लगाया हुआ है। नेचुरल पानी में कैल्शियम होता है, जिसको हमारी बॉडी यूज़ करती है। जब कैल्शियम बहुत ज़्यादा हो तो तो उस कंडीशन में इसको फ़िल्टर करना ठीक है, लेकिन जब इसकी अमाउंट अगर पहले से ही कम हो तो इसको फ़िल्टर करना ठीक नहीं, क्योंकि हमारी बॉडी कैल्शियम का उपयोग मसल कॉन्ट्रैक्शन के साथ साथ बोन फॉर्मेशन में भी करती है। दूसरी तरफ़, रूम के अंदर एयर प्यूरिफायर लगाना, यानी कि पूरे रूम को लेमिनार एयर फ्लो बनाना, लंग्स और इम्यूनिटी के लिए ठीक नहीं है। चौथा कारण, फास्ट फ़ूड पर निर्भरता।
पुराने जमाने में लोग दाल रोटी खाकर पूरे दिन काम किया करते थे। जब कभी भी कुछ पीने का मन करता था तो दही, छाछ और नेचुरल जूस पिया करते थे। लेकिन आज हम लोग जल्दबाजी के चक्कर में मैदे से बनी हुई चीज़ें खा रहे हैं, जिसके चलते हमारा इंटेस्टाइन कमज़ोर हो रहा है। सॉफ्ट ड्रिंक्स में CO2 होता है, जो शरीर के अंदर जाकर वाटर के साथ मिलकर कार्बोनिक एसिड बनाता है, जो हमारे शरीर के पीएच को इफ़ेक्ट करता है, जिसके फलस्वरूप इम्यूनिटी वीक हो जाते हैं। पांचवा और अंतिम रीजन है स्ट्रेसफुल लाइफ। आजकल की लाइफ भागम भाग वाली है, ना तो हमारे पास इत्मीनान से खाने की टाइम है और ना ही सोने की। स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी के लिए भोजन को चबा चबा कर इत्मीनान से खाना ज़रूरी होता है, ताकि भोजन के सारे पोषक तत्व शरीर अवशोषित कर सके। दूसरी तरफ़, एक स्वस्थ व्यक्ति को कम से कम आठ घंटे की स्ट्रेस फ्री नींद ज़रूरी होता है। ये आठ घंटे अर्ली टू बेड और अर्ली टू राइज वाली होनी चाहिए। पहले जमाने के लोग रात में सोते थे और मॉर्निंग में सूर्योदय से पहले जग जाते थे, लेकिन आजकल लोग मिड नाइट में सोते हैं और दिन में जगते हैं, जो कि हमारे बायोलॉजिकल क्लॉक के हिसाब से सही नहीं है। अब सवाल ये उठता है कि अगर इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाए तो हम क्या करें? इसका सिंपल सा उत्तर है गो टू नेचर, यानी कि आदतों में बदलाव करते हुए नेचर की तरफ़ बढ़े। एयर प्यूरिफायर की जगह एयर प्यूरिफायर प्लांटेशन को बढ़ावा दें, बनावटी चीज़ों से दूरी बनाएँ, डेली लाइफ में एक्सरसाइज और मेडिटेशन को ऐड करें, नेचुरल फ़ूड और वेजिटेबल्स का यूज़ करें, आठ घंटे की कंप्लीट नींद लें और पॉजिटिव थिंकिंग रखते हुए सदा जीवन ऊंच विचार के मार्ग पर चले।